Hindi Sahitya Sampoorana Ghatanachakra quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे घटना चक्र का पार्ट 218, जिसमें हम देखेंगे अव्यय विषय के संबंध में अपने अगले प्रश्न। ठीक है, इससे पहले हमने थोड़ी सी डिटेल समझी थी पिछले वीडियो में। ठीक, अब हम देखेंगे अव्यय के संबंध में प्रश्न। तो गौर करेंगे दोस्तों, प्रश्न है अथवा, ध्यान से देखें प्रश्न कैसे बनेंगे, आपको ये बातें समझनी है। ठीक है ना, आप व्याकरण क्यों पढ़ रहे हैं, ठीक है, आपको ये बातें समझनी है। ठीक, प्रश्न कैसे बनते हैं, वो फ्रेम, वो फॉर्मेशन आपको समझ में आनी चाहिए। ठीक, तो अथवा, अथवा व्याकरण की दृष्टि से क्या है, ठीक है, कैसा शब्द है, तो दोस्तों यह किसका भेद है, ध्यान दें, अथवा क्या है, व्याकरण की दृष्टि से एक क्या है, अव्यय है, अव्यय है दोस्तों। ठीक है, मैंने बताया था अव्यय क्या होते हैं, ऐसे शब्द, ऐसे शब्द जिनका प्रयोग वाक्य में करने के बाद, ठीक है, जिनका प्रयोग वाक्य में करने के बाद उस शब्द पर किसी भी लिंग, स्थान, वचन का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। ठीक है, लिंग, स्थान, वचन से कोई प्रभाव नहीं पड़ता, किसी भी प्रकार का कोई विकार उत्पन्न नहीं होता, ये शब्द जैसे होते हैं वैसे ही रहते हैं। ठीक है, तो ध्यान दें, अथवा क्या है, अथवा अव्यय है। ठीक है, अथवा एक अव्यय शब्द है, ध्यान रखेंगे। गौर करेंगे दोस्तों प्रश्न की व्याख्या पर, ध्यान दें, जिन पदों, गौर से समझेंगे, जिन पदों या अव्ययों, जिन पदों या अव्ययों, पद क्या होते हैं, वाक्य में प्रयुक्त होने के बाद शब्द क्या बन जाता है, पद बन जाता है। शब्द क्या बन जाता है, पद बन जाता है, जिसे हम रूप के नाम से भी जानते हैं। ये कुछ बातें हैं आपको समझ में आनी चाहिए। ठीक, तो ध्यान से सुनेंगे, जिन पदों या अव्ययों द्वारा, जिन पदों या अव्ययों द्वारा मुख्य वाक्य, देखो मुख्य वाक्य जो कि मेन सेंटेंस है, वह जोड़े जाते हैं, जोड़े जाते हैं यानी कि लिंक किए जाते हैं आपस में, उन्हें हम क्या कहते हैं, समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं। ठीक है, समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय कहते हैं। और ये किसका भेद है, तो दोस्तों मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था अव्यय के दूसरे प्रकार यानी समुच्चय बोधक, समुच्चय बोधक अव्यय का ही एक भेद है समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय। ठीक है, और समानाधिकरण कितने होते हैं? ये दोस्तों चार होते हैं, इसके चार उपभेद होते हैं, देखेंगे कौन कौन से। तो ध्यान दे दोस्तों व्याख्या पर। पहला है संयोजक, संयोजक समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय। ठीक है, इनकी पहचान के लिए शब्द हैं और, वा, एवं, तथा। ठीक है, और, वा, एवं, तथा। ठीक है, तो ध्यान दे दोस्तों, ये शब्द ही आपके सामने प्रश्न में रख दिए जाएंगे और पूछा जाएगा कि बताइए, बताइए कि यह अव्यय के किस भेद का उपभेद है। ठीक है, तब आप बताएंगे संयोजक समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय है ये क्या, और, वा, एवं, तथा। ठीक है, ऐसे ही इसका दूसरा उपभेद है, ध्यान दें किसका, समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय का। कौन सा? विभाजक। विभाजक दोस्तों मैंने बताया था, भाजक क्या होता है? किसी चीज को डिवाइड करना, सॉरी भाजक होता है किसी चीज से, हाँ भा, भाजक डिवाइड करना, विभाजक अलग करना। ठीक है, तो वे शब्द कौन से हैं? विभाजक को हम विकल्प के नाम से भी जानेंगे, विकल्प। ठीक है, ये दो शब्द आप ध्यान में रखेंगे इसके लिए। ठीक है, अगर प्रश्न पत्र में विकल्प आ जाए तो भी कंफ्यूज नहीं होना, अगर विभाजक शब्द आ जाए तो भी कंफ्यूज नहीं होना, दोनों ही क्या है? समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय हैं। ठीक है, अव्यय का दूसरा उपभेद है दोस्तों। ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो शब्दों पर ध्यान दें, कौन से शब्द हैं देखते हैं। सबसे पहले या, फिर वा, अथवा, किवा, की, ना की, नहीं तो। कौन कौन से शब्द? या, वा, अथवा, किवा, की, ना की, नहीं तो। ठीक है, ये शब्द हैं जो कैसे शब्द हैं? विभाजक, समानाधिकरण, समुच्चय बोधक शब्द हैं। ठीक है, ध्यान रखें। देखो सबसे अच्छा उदाहरण दूं, अगर आपने कभी स्कूल टाइम में या अपने कॉलेज टाइम में पेपर दिया हो तो वहां पर प्रश्न पत्र में हमारे चॉइस वाले जो क्वेश्चन आते हैं उसमें बीच में पहले एक प्रश्न लिखा होगा, फिर लिखा होगा अथवा, फिर लिखा होगा दूसरा प्रश्न। ठीक है, तो वो जो अथवा इस्तेमाल हुआ था दोस्तों वो किस लिए? वो विभाजक था, विभाजक समान समानाधिकरण समुच्चय बोधक था। ठीक है, यानी कि जो क्या कर रहा था, जो दो प्रश्नों को अलग करके बता रहा था और फिर हमसे पूछा जाता था कि इनमें से कोई एक प्रश्न आप करें। ठीक है, तो विकल्प, विकल्प की स्थिति होती है विभाजक में। ठीक है, ध्यान रखेंगे आप। ठीक, अब तीसरा है कौन सा? विरोध दर्शक। विरोध दर्शक समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय। इसकी पहचान के लिए शब्द हैं दोस्तों कौन सा? देखो पर, परंतु, किंतु, लेकिन, मगर, वरन, बल्कि। ठीक है, कौन कौन से? पर, ठीक है, पर, परंतु, किंतु, लेकिन, मगर, वरन, बल्कि, ये सब क्या है? विरोध दर्शक, समानाधिकरण, समुच्चय बोधक अव्यय हैं। ठीक है, फिर है दोस्तों परिणाम दर्शक। कौन सा? परिणाम दर्शक, परिणाम बताता हो, रिजल्ट बताते हो, ऐसे शब्द। ठीक है, किसी भी बात का रिजल्ट बताएं, ऐसे सूचक शब्दों को हम क्या कहते हैं? परिणाम दर्शक, समानाधिकरण, समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं। जैसे यहाँ पर कुछ शब्द हैं, ध्यान दें। इसलिए, ठीक है, इसलिए, ठीक है, सो, जैसे कि इसलिए ऐसे बनाए, मैंने तुम्हें यह बात नहीं बताई थी। क्यों नहीं बताई थी? इसलिए नहीं बताई थी क्योंकि तुम नाराज हो जाते। ठीक है, तो ये जो इसलिए, इसलिए शब्द है वो क्या है? परिणाम बताता है कि अगर मैं ये बात आपको बता देती तो आप नाराज हो जाते। ठीक है, तो इसलिए शब्द। इसी तरह से एक शब्द है सो। ठीक है, सो, सो मीन्स सो। ठीक है, फिर है अतः, फिर है अतएव। ठीक है, ये शब्द जब आप वाक्य में या अपनी पुस्तक में कहीं भी देखें तो आप समझ जाएं कि ये कैसा शब्द है, परिणाम दर्शक, समानाधिकरण, समुच्चय बोधक अव्यय है। ठीक है दोस्तों, तो ये पहचान के कुछ शब्द हैं, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले लें या वीडियो को रिपीट करके देख लें। ठीक है, ध्यान देंगे, देखते हैं। तो इस तरह हमने देखे समानाधिकरण समुच्चय बोधक के चार उपभेद, कौन कौन से? संयोजक, वियोजक, विरोध दर्शक और परिणाम दर्शक। ठीक है, और अगर आपको याद रखना है तो इनके एंड में आप क्या करें, समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय शब्द लगा दें, जिससे कि आपके दिमाग में चीजें बैठ जाएं और आपके दिमाग में यह बात भी सेट हो जाए कि कौन सा भेद है और कौन सा उपभेद है। ठीक है, तो ये बात आप समझें। अगला प्रश्न है, गौर करेंगे दोस्तों, क्या है प्रश्न? भला, भला मैं क्या कर सकता हूं, भला मैं क्या कर सकता हूं, ये वाक्य है जिसमें भला शब्द कैसा है? तो दोस्तों ऑप्शन डी अव्यय। ठीक है, अव्यय है ये। ठीक है, क्यों, क्यों है अव्यय? क्योंकि भला, ठीक है, भला पर कि, ऐसा शब्द है जिस पर कोई असर नहीं पड़ रहा। ठीक है, मैं क्या कर सकता हूं, ऐसे भी बोल सकते हैं आप इसको, आप ये भी बोल सकते हैं कि भला मैं क्या कर सकता हूं। ठीक है, जैसे आपने कार्य किए हैं उसका यही परिणाम है। ठीक है, अब ये बताएं कि भला मैं क्या कर सकता हूं। ठीक है, ध्यान रखें, तो ये क्या है? अव्यय शब्द है। ठीक, देखते हैं प्रश्न की व्याख्या, गौर से समझेंगे दोस्तों। अव्यय वह शब्द होता है, ध्यान से सुने, अव्यय वह शब्द होता है जिस पर लिंग, वचन, पुरुष, कारक, ध्यान से सुनेंगे, ये चार बातें ही हैं। अगर ये आपने ध्यान से सुन ली तो समझ लीजिए आपको अव्यय में किसी प्रकार की कभी कोई समस्या नहीं आने वाली। ठीक, तो अव्यय वह शब्द है जिस पर, ठीक है, वह शब्द है जिस पर लिंग, वचन, पुरुष, कारक आदि के कारण, ठीक है, यानी कोई भी लिंग हो, स्त्रीलिंग हो, पुल्लिंग हो, वचन हो, एक वचन हो, बहुवचन हो, द्विवचन हो, पुरुष हो, उत्तम पुरुष हो, मध्यम पुरुष हो, ठीक है, ऐसे ही कारक हो, ठीक है, कोई भी कारक हो, ठीक है, विभक्ति हो, इनके आने से, ठीक है, या फिर इनके कारण कोई भी विकार उत्पन्न नहीं होता, कोई भी विकार उत्पन्न नहीं होता। किन पर? उन शब्दों पर। किन पर? उन शब्द मीन्स अव्ययों पर, ठीक है, अव्यय शब्दों पर, ठीक। तो प्रस्तुत वाक्य में भला शब्द, भला शब्द क्या है? अव्यय है। भला शब्द क्या है? अव्यय है, क्योंकि इस पर लिंग, वचन, कारक आदि का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ रहा है, आदि का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ रहा है दोस्तों, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ये बहुत ही महत्वपूर्ण व्याख्या थी, ठीक है। अगला प्रश्न है, ध्यान दे दोस्तों, निम्नलिखित में से कृदंत अव्यय का एक प्रकार नहीं है। तो एक कृदंत अव्यय भी होता है, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, कितना जबरदस्त प्रश्न है, ठीक है। कृदंत अव्यय, ठीक है, उसका एक प्रकार नहीं है, तो ऑप्शन बी भूतकालिक कृदंत, ठीक है, भूतकालिक कृदंत, कृदंत अव्यय का एक प्रकार नहीं है। देखो कितना डीप क्वेश्चन पूछा है, ठीक है ना। भूतकालिक कृदंत क्या है? कृदंत अव्यय का प्रकार नहीं है। बाकी इसके अलावा ऑप्शन ए पूर्वकालिक कृदंत, फिर है, देखो मैं जो पढ़ूंगी ना कृदंत के बाद अव्यय जरूर लगाऊंगी जिससे आपको पता चले, ठीक। तो ऑप्शन ए पूर्वकालिक कृदंत अव्यय है, फिर है ऑप्शन सी तात्कालिक कृदंत अव्यय है, ठीक है। फिर है पूर्ण क्रिया द्योतक, पूर्ण क्रिया द्योतक अव्यय है, ठीक है। तो कृदंत अव्यय के यहाँ पर देखें तीन दिए हुए हैं, ठीक है, कौन सा नहीं है? बी, बी जो है वो प्रकार नहीं है, किसका? कृदंत अव्यय का। कौन सा? भूतकालिक कृदंत, ठीक है, ये नहीं है। देखें प्रश्न की व्याख्या दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट व्याख्या है, ध्यान से सुनेंगे, ठीक है, गौर करें। अविकारी कृदंत, ठीक है, कृदंत, अविकारी कृदंत की बात करें, ठीक है, या फिर इसे ऐसे कहें अविकारी कृदंत अव्यय, पूरा ऐसे समझें। अगर यहाँ पर अविकारी कृदंत की बात हो रही है तो कहीं ना कहीं विकारी कृदंत भी होगा, होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो अविकारी कृदंत और विकारी कृदंत ये क्या है? कृदंत अव्यय हैं, ठीक है, उसके दो भेद हैं। अब ध्यान से देखें, अविकारी कृदंत में अव्यय में इसके कितने प्रकार होते हैं? तो ध्यान से सुनेंगे, चार प्रकार होते हैं दोस्तों। किसके? अविकारी कृदंत अव्यय के चार प्रकार। कौन कौन से? ध्यान से सुनेंगे। एक होता है पूर्वकालिक कृदंत अव्यय। कौन सा? पूर्वकालिक कृदंत अव्यय। दूसरा है तात्कालिक कृदंत अव्यय, तात्कालिक कृदंत अव्यय। फिर तीसरा होगा अपूर्ण क्रिया द्योतक अव्यय। कौन सा? अपूर्ण क्रिया द्योतक अव्यय। ठीक है, फिर है पूर्ण क्रिया द्योतक अव्यय, पूर्ण क्रिया द्योतक अव्यय। ये चारों की चारों प्रकार आपको याद रखने हैं दोस्तों। ठीक है, किसके हैं ये चार प्रकार? तो दोस्तों अविकारी कृदंत अव्यय के चार प्रकार हैं। ठीक है, कौन कौन से? पूर्वकालिक, पूर्व मीन्स होता है पहले, काल मीन्स होता है समय, यानी कि समय से पहले। ठीक है, समय से पहले बोध कराने वाले ऐसे अव्यय शब्द, ठीक है, जिनसे हमें पिछले समय का, समय से पहले होने की स्थिति का पता चले, पूर्वकालिक। ठीक है, तात्कालिक, तात्मिक, तात्काल यानी उसी समय, तत्काल। आप अगर ट्रेन की बुक, अ, बुकिंग कराते हैं टिकट की, तो वो क्या कहते हैं? तत्काल रिवी-, अ, रिजर्वेशन चाहिए, है ना, तत्काल, इमीडिएट। ठीक है, तो ध्यान रखें, तात्कालिक कृदंत अव्यय वह शब्द जिनसे तत्काल यानी तुरंत की स्थिति का पता चले। ठीक है, फिर है अपूर्ण क्रिया द्योतक। अपूर्ण मीन्स अधूरा, यानी कि जो पूरा नहीं है, जो पूरा नहीं है। क्रिया द्योतक, द्योतक यानी सूचक। ठीक है, तो अपूर्ण क्रिया द्योतक ऐसी क्रिया जो कि अपूर्ण, जिनसे अपूर्ण, जिनके अपूर्ण होने का बोध हो, तो वो क्या होंगे? वह ऐसे अव-, अव्यय होंगे जिन्हें हम क्या कहेंगे? अपूर्ण क्रिया द्योतक अव्यय शब्द कहेंगे। ठीक, ऐसे ही पूर्ण क्रिया द्योतक, पूर्ण से पता चल रहा है यानी कि क्रिया, क्रिया पूरी हो गई होगी। ठीक है, ऐसे शब्द जो, ऐसे अव्यय शब्द जो पूर्ण क्रिया का बोध कराते हो, ठीक है, यानी कि कार्य के पूरे होने का बोध कराते हो, तो वे क्या हैं? पूर्ण क्रिया द्योतक शब्द हैं। ठीक है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों, जबरदस्त प्रश्न है। ठीक है, आप इसको बहुत ही अच्छे से समझेंगे। ठीक है, ज्यादा डिटेल में अगर नहीं पढ़ पा रहे हैं तो केवल इनके चार प्रकारों के नाम आप अच्छे से याद रख लें। ठीक है, ये चारों नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, कौन कौन से, एक बार फिर से सुन लें। अविकारी कृदंत अव्यय, ध्यान देंगे दोस्तों, अविकारी कृदंत अव्यय। ठीक है, ऐसे पढ़ें इसको, इसके चार प्रकार हैं। ठीक है, रिपीट इसलिए कर रही हूं क्योंकि मुझे खुद ये बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है। ठीक है ना, इसलिए तो ध्यान दे दोस्तों।
चार प्रकार होते हैं, कौन से? पूर्वकालिक कृदंत अव्यय, तात्कालिक कृदंत अव्यय, अपूर्ण क्रिया द्योतक अव्यय, ठीक है, फिर है पूर्ण क्रिया द्योतक अव्यय, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं। अब देखो यहाँ पर इसी में से मैं एक प्रश्न आपके सामने रखूं, ठीक, यहाँ इसको देखो, गौर करें दोस्तों, देखो यहाँ पर ये देखो क्या जबरदस्त प्रश्न आया है, व्याख्या है ये, इतना देखें जो मैंने हाईलाइट किया है, ठीक है, सॉरी ये यहां से अपूर्ण से है ये, ठीक। तो अपूर्ण क्रिया द्योतक, इसके बीच में आया है तथा शब्द, तथा शब्द, ठीक है, और फिर है पूर्ण क्रिया द्योतक। अभी इसके भेद के इन प्रकारों के बारे में बात नहीं कर रही हूं मैं, इस केवल इस तथा शब्द के बारे में बात कर रही हूं, ठीक है। ये तथा शब्द कौन से अव्यय है या किस अव्यय का उपभेद है, ठीक है, किस अव्यय का उपभेद है? तो दोस्तों हमने पढ़ा था समुच्चय बोधक, समुच्चय बोधक अव्यय, ठीक है, समुच्चय बोधक अव्यय जिसका एक भेद है, कौन सा? समानाधिकरण, समानाधिकरण, समानाधिकरण का एक उपभेद था, कौन सा? संयोजक, संयोजक, ठीक है, संयोजक समानाधिकरण समुच्चय बोधक अव्यय है दोस्तों ये तथा, ठीक है। तो देखो ऐसे ही प्रश्न आपके सामने बनेंगे, आपको पहचान करनी आनी चाहिए। व्याकरण बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है दोस्तों, व्याकरण चीजों को आसान बनाता है ना कि मुश्किल बनाता है, ठीक है। इसकी संरचना की गई है आपके सामने तो चीजों को आसान बनाने के लिए की गई है, ना कि चीजों को मुश्किल बनाने के लिए, ठीक है। और ये भाषा, भाषा के संबंध में है, भाषा से आपको जोड़ता है, भाषा की पहचान कराता है, ठीक है। आप कोई भी शब्द बोलते हैं उसका कितना महत्व है दोस्तों, एक एक शब्द का बहुत महत्व होता है, ठीक है। आपका एक हाँ, ठीक है, और आपका एक ना बड़े से बड़े फैसले करवा देता है। तो शब्दों का बहुत ही महत्व है, और जब आप शब्दों से खेलना सीख जाएंगे, ठीक है, जब आप व्याकरण को समझना सीख जाएंगे, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, शब्दों से खेलना शुरू कीजिए, व्याकरण आपके लिए बाएं हाथ का खेल हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। दुनिया में ऐसी कोई भी चीज नहीं है जो कि संभव ना हो, ठीक है, बशर्ते आपके अंदर चीजों को करने की ललक होनी चाहिए, हौसला होना चाहिए, ठीक है, धैर्य होना चाहिए चीजों को समझने के लिए, ठीक है। और अपने लिए पढ़ रहे हैं तो मन से पढ़ें और ढंग से पढ़ें, ठीक है दोस्तों। आज आप अपना समय अपने ऊपर थोड़ा ज्यादा लगा लेंगे तो आपका सुनहरा कल होगा, ठीक है। आपका कल बहुत ही सुनहरा होगा दोस्तों, इस बात को समझ लें मेरी बात, ठीक है। एक दिन आप जब कुछ बन जाएंगे, कहीं आप अपनी नौकरियों पर जब बैठेंगे तो याद करेंगे कि मेरी किसी टीचर ने ये कहा था, ये बात कही थी, ठीक है, गलत नहीं कही थी, ठीक है। तो आप इस बात को समझें, कुछ भी वेस्ट नहीं है, ठीक है। जो कुछ भी कराया जा रहा है दोस्तों आपके लिए कराया जा रहा है और आप इसे जरूर पढ़ें, ठीक है। ध्यान रखें, आप ही क्या करेंगे, हमारे भारत की रोशनी है, इस बात को ध्यान रखना है, ठीक है। तो दोस्तों हमारा आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।